आज हम बनाने चाह रहे हैं कस्टड केक यह बहुत ही सिंपल एंड एजी रेसिपी है कस्टड केक बनाने के लिए फिर्स हमें कस्टड बनाना होगा कस्टड बनाने के लिए पहले में लोंगी एक कप मिल्क उसमें मैं त्री डेबल स्पून कस्टड पाउडर एड़ करूंगी मैंने वनीला फ्रीविट कस्टड प्लाव पाउडर लिया है आप जो अवीलिबल है आपके पास या मार्केट में वह लिख सकते हैं हमें इसे अच् अब मैं बेकिंग ट्रे को वेजटेबल ओयल से ग्रीस करूंगी यू के इवन यूज बाटर पेपर अगर आपके पास बाटर पेपर नहीं है तो आप बेकिंग तिन को मैदे से डस्ट कर देना इवन बाटर वर्क्स अमेजिंग अब हमारी कस्टड में बॉल अनुशुरी हुआ है और इस इस परफेक्ट कंसिस्टेंसी जब इस कंसिस्टेंसी में कस्टड फर्क जाए तब आप फ्लेम आफ कर देना और इसी कूल होने के लिए रख देना अब हम हमारे केक का ड्रा इंग्रीडियन प्रिपेर करने जा रह लुँच में अरांट ट्यस्टेंस कर दिम अद्यूंच मेदाय है डाल में अल पर पस प्लावर कर का ट्रा तब में और इस थी ट्यून ए पींड़ेकिंग सूदर आड ऑ हम आओं में और आर थी से इस से स्टै Karma olha and don't ask keep the step this is a very important step for my wet ingredients I require three eggs half cup oil half cup sugar and vanilla essence as I don't have electric whisker I will prepare my wet ingredients in a mixer blender add each ingredient at a time and blend it for around 30 to 40 seconds this is a very amazing technique if you have electric whisker same outcome is the same outcome I have tried it many times and it works out meanwhile I will preheat the oven at 180 degree Celsius for 10 minutes now I will add this wet ingredient which I have made in mixer blender to the flour mixture we have to whisk it properly and make sure that it is not a lump whisk this mixture in one direction I will add custard which I have to keep it warm I will add custard which I have to keep it warm स्मूर्थ कंसिस्टेंसी और इसमें कोई लंब्स ना रहे तब तक इसे हमें अच्छे से मिक्स करते रहना होगा जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए इसे में अब वेकी पेल में डालूगी हमें इसे अब 5-6 ताइम्स ऐसे क्रैप करना है अगर कोई एर बबल हो तो वो निकल जाएगा मैं अब केक को अवन में बेक करूंगी अगर आपके पास अवन नहीं है तो आप इसे प्रेशर कूपर में भी कूप कर सकते हैं आप मिडियम फ्लेंट पर अबाउट 40-45 मिनेंट नाव इस अल्मोस्त 25 मिनेंट और मेरा वेक हो गया है मैंने उसे नाइफ से चट किया था और यह जब केक को अवन से बाहर निकालेंगी और उसे कूल होने के लिए रख देंगी जब केक कूल हो गया था तब मैने उसे देमोल किया था and I forgot to record it this is my cake, how it turned out बहुत ही spongy and बहुत ही बेक हुआ है और बहुत ही दिस्ती बना था and please give a try to this recipe and if you like this video, please hit the like button comment below and share this video with all your friends and if you have come to this channel for the very first time then do watch my videos linked below and if you like them then please do subscribe to my channel and hit the bell button so you get notification every time i upload a new video i'll see you next time bye